नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल पर जेश्ट महा के शुकल पक्ष की अमवस्या को वट सावित्री वरत किया जाता है यह दिन शनी जन्ती के रूप में भी मनाया जाता है सुहागन महिलाएं अपने पती की लंबी आयू के लिए यह वरत रखती है कहा जाता है कि इस दिन सावित्री अपने पती सत्यवान के प्राण यमराज से वापस लेकर आई थी जिसके बाद उन्हें सती सावित्री कहा जान लगा वट सावित्री वरत देश के उत्तर राजियों जैसे की दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब, हर्याना में मनाया जाता है महराष्ट्र, गुजराद, एवम दक्षन के राजिये इसे वट पूरनिमा वरत के रूप में वट सावित्री वरत के 15 दिन बाद मनाते हैं इस साल वट सावित्री वरत अमावस्या है 30 मई सोमवार वट सावित्री पूरनिमा वरत है 14 जून मंगलवार वट सवित्री फ्रत का महत्व पुराणों की माने तो वट फ्रिक्ष में भ्रम्मा फिश्णु महेश्टीनों का वास है इस फ्रत में बर्गत पेड के चारों और घूम कर रक्षा सूत्र बांधा और आशिरवाद मांगा जाता है इस अफसर पर सुहागिनों एक दूसरे को सिंदूर लगाती हैं इसके अलावा पुजारी से सत्यवान और सावित्री की कथा सुनती हैं नव वाहिता सुहागिनों में पहली बार वट सवित्री पूजा का अलग ही उटसाह रहता है वर्ट सवित्री के वरत के दिन बर्गत पेड़ के नीचे बैट कर पूजन वरत कथा सुनने से मनोकामनाई पूर्ण होती है इस वरत में महिलाएं सवित्री सत्यवान की कथा सुनती है वट फ्रिक्ष के नीचे बैट कर ही सवित्री ने अपने पती वरत से पती सत्यवान को दोबारा जीवित कर लिया था दूसरी कताओ के नुसार मारकंडे रिशी को भगवान शिव के वर्दान से वट फ्रिक्ष के पत्ते में पैर का अंगुटा चूस से हुए बाल मुकुंद के दर्शन हुए थे तब ही से वट फ्रिक्ष की पूजा की जाती है वर्ट वरिक्ष की पूजा से घर में सुक्षान्ती धनलक्षमी का भी वास होता है वर्ट वरिक्ष रोग नाशक भी है वर्ट का दूद कई बिमारियों से हमारी रक्षा करता है अधिक जानकारी वाने वाले सानों में वर्ट सवित्री वरत कब कब है या जानने के लिए आप मेरी वेबसाइट जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है वहाँ पर जाकर भी आप देख सकते हैं आपका धन्यवाद क्रिप्या इस वीडियो को लाइक वर शेर करें वर चैनल सब्सक्राइब करें धन्यवाद